Welcome to my channel SK Sonu tech world. Friend, JP university की तरफ से एक बहुत ही बड़ी खबर आई है। अगर आप शायद नहीं जानेंगे तो आपका भी नामांकन जो है रद्द हो सकता है। चाहे आप कोई भी सेशन हो, चाहे आप graduation में हो, चाहे आप PG में हो, अगर आप JP university के स्टूडेंट हैं तो ये खबर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। फ्रेंड, PG और स्नातक की कक्षाओं में छात्र छात्राओं की उपस्थिति बढ़ाने का निर्देश दिया है जेपी विश्वविद्यालय के माननीय कुलपति ने। फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आखिर आपको कितना परसेंट उपस्थिति अनिवार्य कर दिया गया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी को दबाएं ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड, आप यहाँ देख सकते हैं क्लियरली लिखा हुआ है, PG व स्नातक की कक्षाओं में छात्र छात्राओं की उपस्थिति बढ़ाने का निर्देश, बिना सूचना गायब रहने पर नामांकन होगा रद्द। चलिए देखते हैं कि आखिर इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है। देखिए फ्रेंड, लिखा हुआ है, जयप्रकाश विश्वविद्यालय के अंतर्गत स्नातक और PG के वर्तमान एवं पूर्व सत्रों का वर्ग संचालन नियमित रूप से कोविड गाइडलाइन का पालन करते हुए कराया जा रहा है। कॉलेजों में छात्र छात्राओं की उपस्थिति बढ़ाने के लिए पिछले दिनों कुलपति ने कॉलेज प्रशासन को कई निर्देश दिए हैं। जो छात्र छात्राएं नियमित कॉलेज नहीं आते हैं उन्हें फ़ोन पर कॉलेज आने के लिए सूचित किया जा रहा है। यानी कि जो लोग कॉलेज नहीं आ रहे हैं उनको कॉलेज आने के लिए सूचित किया जा रहा है उनके फ़ोन नंबर पर। पंद्रह दिनों तक बिना सूचना अनुपस्थित रहने पर नामांकन कर दिया जाएगा आपका रद्द। यानी कि पंद्रह दिन अगर आप गायब रहते हैं, पंद्रह दिन तक अगर आप नहीं आते हैं अपने कॉलेज में, तो आपका जो एडमिशन है उसको रद्द कर दिया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या लिखा है। शिक्षकों की उपस्थिति नियमित और निर्धारित समय पर हो सके, इसके लिए जल्द ही विभाग ने बायोमेट्रिक हाजिरी बनाने की व्यवस्था लागू होगी। तो फ्रेंड, छात्र ही नहीं अब शिक्षक को भी आना होगा हर दिन। अगर नहीं आएंगे तो उनके लिए भी अब बायोमेट्रिक हाजिरी की व्यवस्था विश्वविद्यालय में शुरू होगी। तो चलिए आगे देखते हैं और क्या लिखा हुआ है। विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार कर्नल श्यामनंदन झा ने बताया कि जनवरी से ही वर्ग संचालन के लिए कॉलेजों को निर्देशित किया गया है। यूजीसी के द्वारा कोविड प्रोटोकॉल के तहत जारी निर्देशों का पालन करते हुए 50 फीसदी उपस्थिति अनिवार्य कर दी गई है, यानी कि 50% आपकी उपस्थिति होगी तभी कक्षा स्टार्ट होगा, कि कक्षा का संचालन होगा। चलिए आगे देखते हैं और क्या लिखा है। स्नातक सत्र 2023 के थर्ड Merit list के अंतर्गत दाखिले की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। ऐसे में स्नातक के वर्तमान सत्र में कला, विज्ञान एवं वाणिज्य के अंतर्गत करीब तीस हजार छात्रों को नियमित कक्षाएं संचालित कराई जा रही है। वहीं PG के अंतर्गत दो हज़ार अठारह बीस एवं सत्र उन्नीस इक्कीस के अंतर्गत मानविकी विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और वाणिज्य संकाय के अंतर्गत सत्रह विषयों में छात्र छात्राओं ने दाखिले लिए हैं। तो फ्रेंड, आप लोग समझ चुके होंगे कि अगर आपका 50% क्लास में उपस्थिति रहेगा तभी आपका एडमिशन रहेगा, अन्यथा आपका एडमिशन रद्द कर दिया जा सकता है JP University के द्वारा। ये बात बोले हैं JP University के माननीय कुलपति फारूक अली जी ने। तो फ्रेंड, आप लोग समझ चुके होंगे कि आपको 50% उपस्थिति अनिवार्य कर दिया गया है। तो फ्रेंड, मुझे उम्मीद है यह वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।